तो एक बार फिर Education Satguru के डेली GK Quiz प्रोग्राम में आप सभी का स्वागत है। Daily quiz, mock test, current affairs, question and answer के लिए आप हमारी website www.educationsadguru.com पर भी विजिट कर सकते हैं। तो चलिए आज के अपने सेशन की शुरुआत हम कल के अभ्यास प्रश्न के द्वारा करेंगे। कल हमने आपसे अभ्यास प्रश्न में पूछा था कि हाल ही में केंद्र सरकार ने निम्नलिखित में से किस भाषा को जम्मू कश्मीर की आधिकारिक भाषा के रूप में मंजूरी दी है। इस प्रश्न का सही आंसर है ऑप्शन डी यानी उपरोक्त सभी। हाल ही में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने जम्मू कश्मीर के लिए राजभाषा विधेयक लाने को मंजूरी दे दी है, जिसके तहत उर्दू और अंग्रेजी के अलावा अब कश्मीरी, डोगरी और हिंदी को भी इस केंद्र शासित प्रदेश की आधिकारिक भाषाओं के रूप में शामिल किया जा सकेगा। आपको बता दें कि कश्मीरी को जम्मू कश्मीर में पहली बार राजभाषा का दर्जा मिलने वाला है। चलिए आज के सेशन का अपना पहला प्रश्न देख लेते हैं कि हाल ही में आंकड़ों के अनुसार संस्थागत प्रसव के मामले में किस जिले ने राष्ट्रीय और प्रादेशिक औसत को पीछे छोड़ दिया है। इस प्रश्न का सही आंसर है ऑप्शन ए यानी बस्तर छत्तीसगढ़। हाल ही में संस्थागत प्रसव के मामले में बस्तर जिले ने राष्ट्रीय और प्रादेशिक औसत को पीछे छोड़ दिया है। नक्सल समस्या, सड़कों का अभाव, जंगल, पहाड़, नदी नालों और साक्षरता की कमी के बावजूद इस जिले ने यह सफलता हासिल की है। आपको बता दें कि राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन द्वारा हाल ही में जारी स्वास्थ्य सूचकांक के अनुसार संस्थागत प्रसव का राष्ट्रीय औसत अठहत्तर दशमलव नौ है। वहीं बस्तर जिले में यह औसत छियानवे फीसद से भी अधिक है। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं कि राजस्व में हो रही भारी कमी के चलते किस राज्य सरकार ने सरकारी अफसरों के खर्चों में कटौती करने की घोषणा जारी की है। इस प्रश्न का सही आंसर है ऑप्शन सी यानी राजस्थान सरकार। हाल ही में कोरोना महामारी के कारण राजस्थान सरकार के राजस्व में हो रही भारी कमी को देखते हुए मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने खर्चों में कटौती के निर्देश दिए हैं। मुख्यमंत्री ने मेडिकल इंफ्रास्ट्रक्चर को मजबूत करने के लिए खर्चों को कम करने के लिए कहा है। आपको बता दें कि इस आदेश के तहत अब मंत्रियों और अधिकारियों के खर्चों में कटौती की जा सकेगी। चलिए इसी के साथ अगला प्रश्न देख लेते हैं कि हाल ही में जारी आंकड़ों के अनुसार बतौर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कुल कितने करोड़ रुपए का दान दिया है। इस प्रश्न का सही आंसर है ऑप्शन डी यानी 103 करोड़ रुपए। हाल ही में जारी आंकड़ों के अनुसार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अब तक बालिका शिक्षा से लेकर गंगा सफाई जैसे विभिन्न जन अभियानों के लिए 103 करोड़ रुपए से ज्यादा का दान दिया है। यह राशि उन्होंने बचत से और उपहार में मिली वस्तुओं की नीलामी से जुटाई है। आपको बता दें कि हाल ही में मोदी ने कोविड नाइन्टीन महामारी के खिलाफ लड़ाई में मदद के लिए दो दशमलव दो पाँच लाख करोड़ रुपए की राशि पीएम केयर फंड में दान की थी। चलिए अगला प्रश्न भी देख लेते हैं कि हाल ही में किस पड़ोसी देश ने हिंदू विधवा महिलाओं को उनके पति की कृषि और गैर कृषि भूमि में हिस्सेदारी का अधिकार देने की घोषणा की है। इस प्रश्न का सही आंसर है ऑप्शन बी यानी बांग्लादेश। हाल ही में बांग्लादेश की एक शीर्ष अदालत ने एक महत्वपूर्ण फैसले में कहा है कि हिंदू महिलाएं अपने दिवंगत पति की कृषि भूमि और गैर कृषि भूमि की हकदार हैं। अदालत के इस फैसले के साथ ही उनका अपने पति की संपत्ति पर अधिकार का रास्ता साफ हो गया है। इसके अलावा शीर्ष अदालत ने कहा है कि जीवन काल में उस संपत्ति को बेचने का अधिकार भी उस महिला के पास होगा। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं कि निम्नलिखित में से किस राज्य सरकार ने अभी हाल ही में चीनी कंपनी को प्रदेश में सीधे टेंडर डालने पर रोक लगा दी है।
इस प्रश्न का सही आंसर है ऑप्शन ए यानी उत्तर प्रदेश सरकार। हाल ही में उत्तर प्रदेश सरकार ने चीन पर सख्त कार्रवाई करते हुए चीनी कंपनियों को बैन कर दिया है। योगी सरकार ने प्रदेश के सभी विभागों को इस बाबत आदेश दिए हैं। सभी सरकारी विभागों को ये प्रतिबंध तत्काल लागू करने के आदेश दे दिए गए हैं। इन आदेशों के अनुसार सरकारी खरीद में चीन समेत कुछ निश्चित देशों के बिल्डर्स और कंपनियों के शामिल होने पर रोक लगा दी है। आपको बता दें कि इससे पहले योगी सरकार ने कुछ चीनी कंपनियों के टेंडर भी रद्द कर दिए थे। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं कि हाल ही में भारत ने किस देश के साथ ए के दो सौ तीन राइफल के भारत में निर्माण के लिए एक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। इस प्रश्न का सही आंसर है ऑप्शन बी यानी रूस। हाल ही में भारत और रूस के बीच ए के दो सौ तीन राइफल को लेकर डील पक्की हो गई है। अब इस राइफल को भारत में भी बड़े पैमाने पर तैयार किया जा सकेगा। आपको बता दें कि ए के दो सौ तीन राइफल ए के सैंतालीस राइफल का नवीन और सर्वाधिक उन्नत प्रारूप है और अब यह इंडियन स्मॉल आर्म सिस्टम यानी इंसास असॉल्ट राइफल की जगह लेगा। चलिए इसी के साथ अगला प्रश्न देख लेते हैं कि निम्नलिखित में से किसे अभी हाल ही में भारतीय रेलवे का नया सीईओ नियुक्त किया गया है। इस प्रश्न का सही आंसर है ऑप्शन बी यानी विनोद कुमार यादव। हाल ही में मंत्रिमंडल की नियुक्ति मामलों की समिति ने मौजूदा चेयरमैन विनोद कुमार यादव को रेलवे का सीईओ नियुक्त करने को मंजूरी दे दी है। रेलवे के इतिहास में ऐसा पहला मौका है जब सीईओ का पद सृजित किया गया है। विनोद कुमार यादव चेयरमैन एवं सीईओ का पद संभालेंगे। इससे पहले मंत्रिमंडल ने रेलवे बोर्ड के पुनर्गठन को मंजूरी भी दी थी। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं कि हाल ही में किस देश ने कैलेंडर, डायरी और त्योहार प्रिंटिंग कार्ड की छपाई पर प्रतिबंध लगाया है। इस प्रश्न का सही आंसर है ऑप्शन डी यानी भारत। हाल ही में भारत सरकार ने छपाई सामग्री जैसे डायरी, कैलेंडर और त्योहार के ग्रीटिंग कार्ड पर प्रतिबंध लगा दिया है। यह आदेश वित्त मंत्रालय द्वारा पारित किया गया था। मंत्रालय ने सरकारी अंगों को ऐसी सामग्री प्रकाशित करने के लिए डिजिटल साधनों को अपनाने के लिए कहा है, जिसके चलते यह कदम उठाया गया है। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं कि हाल ही में किस राज्य सरकार ने रम्मी और पोकर जैसे ऑनलाइन गेम पर प्रतिबंध लगाने का फैसला किया है। इस प्रश्न का सही आंसर है ऑप्शन बी यानी आंध्र प्रदेश सरकार। हाल ही में आंध्र प्रदेश सरकार ने रमी और पोकर जैसे ऑनलाइन गेम पर प्रतिबंध लगाने का फैसला किया है, जो युवाओं को गलत रास्ते पर धकेल रहे हैं। कैबिनेट के निर्णय के अनुसार ऑनलाइन जुए के आयोजकों को पहली बार अपराधों के अलावा एक साल के लिए जेल जाना होगा। वहीं दूसरे अपराध के लिए जुर्माने के साथ दो साल तक की सजा का प्रावधान भी इसमें किया गया है। चलिए आज के सेशन का आखिरी प्रश्न देख लेते हैं कि हाल ही में सर्वोच्च न्यायालय ने किस शहर में रेल पटरियों के किनारे बसी अड़तालीस हजार झुग्गी झोपड़ियों को हटाने का निर्देश दिया है। इस प्रश्न का सही आंसर है ऑप्शन डी यानी दिल्ली। हाल ही में सुप्रीम कोर्ट ने तीन महीने में रेलवे ट्रैक के किनारे लगी अड़तालीस हजार झुग्गी बस्तियों को हटाने का आदेश दिया है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि इस आदेश में किसी भी तरह से राजनीतिक दखल नहीं होना चाहिए। साथ ही कोर्ट ने यह भी कहा है कि टाइम बाउंस तरीके से इन झुग्गियों को रेलवे ट्रैक के बगल से हटाया जाए। आपको बता दें कि सुप्रीम कोर्ट का यह आदेश दिल्ली के लिए आया है। चलिए आज का अभ्यास प्रश्न भी देख लेते हैं कि हाल ही में रूस ने किस देश के साथ नो आर्म सप्लाई पॉलिसी को जारी रखने की घोषणा की है।
Option A Bharat, B Pakistan, C Iran या फिर डी उत्तर कोरिया। आपसे निवेदन है कि इस अभ्यास प्रश्न का आंसर आप हमारे कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। और यदि आज की वीडियो आपको पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और दूसरों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करें। और यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलें, ताकि सबसे पहले नोटिफिकेशन आप ही के पास हो। तब तक के लिए आप हमारे चैनल पर लगातार बने रहिए।